नमस्कार दोस्तों, बताना मैं अमर आपका student AddaLive में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि सर मैं दोस्तों आज के डेट में बताना चाहूँगा, आज के डेट की एक बड़ी वैकेंसी आई हुई है indian coast guard. ठीक है, indian coast Guard की एक वैकेंसी आई है जिसमें कि आपको उसके बारे में आज के डेट की जानकारी में बताना चाहूँगा कितने पोस्ट कितने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। आईसीजीसी के द्वारा इसे कंडक्ट किया जा रहा है, जिसकी मैं ऑफिशियल notification मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, जिसमें Navik, GD और DB और Yantrik के लिए पोस्ट दी गई है। तो सबसे पहले Navik जनरल ड्यूटी के बारे में आपको जानकारी बताना है, इसकी एलिजिबल क्राइटेरिया के बारे में, जिसकी जो है एलिजिबल क्राइटेरिया है एज 18 टू 22 ईयर्स, 5 इयर्स रिलैक्सेशन होगा एस सी एस टी के लिए एवं 3 इयर्स ओबीसी के लिए। इसकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ट्वेल्थ पास होनी चाहिए फिजिक्स और मैथ से। ठीक है, और जानकारी में बताना चाहूँगा इसकी जो सिलेक्शन प्रोसीजर है, ठीक है, उसके लिए जो आपकी सिलेक्शन प्रोसेस स्टेज 1 में जो एग्ज़ाम होगी वो होगी सिलेक्शन प्रोसेस में 30 प्लस 20 50 मार्क्स। ठीक है, U R E W S O B C के लिए 27 प्लस 17 यानी 44 मार्क्स एस सी एस टी के लिए। ये सिलेक्शन 1 और 2 के लिए सेपरेटली कंपलसरी है, इतने मार्क्स होनी चाहिए। ठीक है, और उसके बाद मैं बताता हूँ किस प्रकार से आप डिटेल एग्जामिनेशन किस प्रकार से किस सब्जेक्ट के कितने होंगे। ठीक है, सिलेक्शन 1 में होगा मैक्सिमम मार्क्स 60 मिनट के लिए, टाइम होगा 45 मिनट्स। ठीक है, जिसमें कि क्वेश्चंस होंगे 60, सब्जेक्ट जो अलाउड होगा उसमें मैथ्स 20, साइंस के 10, इंग्लिश के 15 और रीजनिंग के 10, जीके के 5। पासिंग मार्क्स इसमें 30 मार्क्स लाने नेसेसरी है U R E W S O B C category के लिए और 27 फोर्स एस सी एस टी के लिए। Syllabus जो रहेगा 10th क्लास से रिलेटेड रहेगा। सेक्शन 2 का बात करता हूँ। सेक्शन 2 में मैक्सिमम मार्क्स होंगे 50, टाइम होंगे 30 minutes, total number of question 50, यानी 50 क्वेश्चन में आपको 30 मिनट्स के समय दिए जाएंगे। ठीक है, जिसमें कि आपको मैथ्स से 25 और फिजिक्स से 25 रहेंगे। इसमें जो मार्क्स आपको टोटल लाने हैं, मिनिमम पासिंग मार्क्स जो है 20 मार्क्स you are E W S और ओ बी सी के लिए और 17 मार्क्स S C S T category के लिए। ये जो आपके Syllabus रहेंगे ट्वेल्थ मैथ एंड फिजिक्स से Syllabus रहेंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों इसके संबंध में और मैं दूसरी जानकारी बता रहा हूँ कि इसमें जो Syllabus की बातें तो मैंने यहाँ से बता दे रहा हूँ, जिसमें आपको सेक्शन 1 में जो रहेगा जो कि Navik जनरल ड्यूटी के लिए है, साइंस में जो होगा नेचर ऑफ मैटर, यूनिवर्स या जैसे planet, earth, satellite, sun, electricity and its application. ठीक है, एवं सेकेंड रहेंगे force and gravitational, Newton's law, motion, work, energy and power, heat, temperature, metal, non metal, carbon, compounds, measurement, science, sound, wave, motion, इसी प्रकार से रहेंगे साइंस के। मैथमेटिकल में जो रहेगा mathematical simplification, ratio, proportion, algebra, identities, linear equation, polydynamic, simulation equation, basic trigonometry, simple mensuration, geometry, measure of central tendency, average रहेगा, insert interest, profit loss, percentage, work and time, speed and distance. एवं इंग्लिश के जो आपके सब्जेक्ट रहेंगे उसमें जो है passage, preposition, correction, sentence, change active and passive voice, उसके बाद change direct to indirect to direct verb, tense, non finites, इसी प्रकार से और आपके antonyms, synonyms, compounds, use of pronouns एवं जनरल जो अवेयरनेस है, geography, soil, river, mountain, port, island, harbour, harbours, cultural relation, freedom movement, इसी प्रकार से आपको जो है ये रहेंगे। मैं इसका आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में साथ ही दे दूंगा। रीजनिंग में जो है numerical reasoning, associative ability, sequence, spelling, coding, decoding ये रहेंगे, ठीक है। इसकी जो है मैं आपको पूरी पीडीएफ के रूप में आपको मैथ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसके माध्यम से आप जानकारी को पूरी तरह से ले सकते हैं। एवं उसके बाद Navik पे आते हैं। Navik में आपकी क्या क्राइटेरिया है? Navik के लिए डोमेस्टिक ब्रांच के लिए 18 टू 22 ईयर्स, जिसमें 5 ईयर का एस सी एस टी को एज रिलैक्सेशन दिया जाता है एवं 3 ईयर्स का ओबीसी को। इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है टेंथ ईयर्स की होती है, ठीक है, जिसमें आपको एज रिलैक्सेशन मिलेंगे। सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है? इसमें भी जो है आपको Navik में जो है सिलेक्शन क्राइटेरिया पासिंग मार्क्स 30 और ओबीसी के लिए 27 जो होते हैं। सेक्शन 1 में एग्जामिनेशन होते हैं मैक्सिमम 60 मार्क्स के, 45 मिनट्स दिए जाते हैं। Total question of 60 questions, 20 math से, साइंस से 10, इंग्लिश 15, रीजनिंग 10, जीके 5, जिसमें कि 30 marks passing marks, E W S, OBC और यूआर कैटेगरी के लिए 27 एस सी एस टी के लिए। Syllabus जो रहेगा टेंथ से रिलेटेड रहेगा, ठीक है। इसकी जो Syllabus रहेगी सेम आपको GD के की तरह ही है, इसमें भी रहेंगे, ठीक है।
और इसके बाद यांत्रिक के बारे में बताना चाहूँगा। यांत्रिक की जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है 80 टू 22 ईयर्स, 5 ईयर्स इसमें भी एस सी एस टी के लिए रिलैक्सेशन है, 3 ईयर्स ओ बी सी के लिए। एजुकेशन पर क्वालिफिकेशन की जो बात करता हूँ मैं, इसमें tenth class, diploma in mechanical, electrical, electronics, telecommunication, radio या पावर से रहती हैं, ठीक है। इसकी जो सिलेक्शन प्रोसीजर है इसमें भी आपको स्टेज वन की एग्ज़ाम देने पड़ते हैं, ठीक है। इसमें जो स्टेज वन की जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें यांत्रिक इलेक्ट्रिक के लिए सेक्शन वन प्लस थ्री, जिसमें थर्टी प्लस ट्वेंटी पचास marks U R E W S O B C के लिए है और एस सी एस टी के लिए फोर्टी फोर, जिसमें कि आपको पासिंग इन सेक्शन वन एवं थ्री सेपरेटली कंपलसरी है। बता दे रहा हूँ वन और थ्री क्या है। और यांत्रिक और इलेक्ट्रॉनिक के लिए भी पचास चौवालीस, इसी प्रकार से यांत्रिक मैकेनिकल के लिए भी है। सेक्शन वन में जो होते हैं मैक्सिमम मार्क फोर्टी, सिक्सटी मिनट के लिए हैं, फोर्टी फाइव मिनट्स दिए जाएंगे सिक्सटी मार्क के क्वेश्चन में। टोटल सिक्सटी क्वेश्चन, बीस maths, ten science, ten fifteen English, reasoning ten और फाइव जी के, thirty year passing, twenty seven year ये एस सी एस टी के लिए। क्लास जो हुई टेंथ Syllabus से होंगे, ठीक है। सेक्शन थर्ड में मैक्सिमम फिफ्टी मार्क्स रहते हैं और टाइमिंग जो होते हैं थर्टी मिनट्स के लिए। Total number of question fifty, electric engineer के लिए फिफ्टी अलग से रहते हैं, ठीक है क्वेश्चंस। और पासिंग मार्क्स जो है twenty years U R E W S O B C category, seventy years S C S T, diploma level electric engineer syllabus है, ठीक है। इसमें जो सेक्शन फोर्थ है मैक्सिमम मार्क्स जो है फिफ्टी, टाइमिंग थर्टी मिनट्स का, टोटल क्वेश्चन ऑफ फिफ्टी, जिसमें आपको इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपको ट्वेंटी नंबर के लिए E W S O B C category के लिए आपको passing marks seventy years S C S T, diploma level electronics engineering syllabus रहेगा। सेक्शन फाइव में मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टी टाइम टाइम्स रहेगा, thirty minutes, total question of fifty, जिसमें आपको मैकेनिकल इंजीनियर्स के फिफ्टी क्वेश्चन, ट्वेंटी जो है आपको पासिंग मार्क्स है U R E W S और ओ बी सी कैटेगरी के लिए, और सेवेंटी मार्क्स है एस सी एस टी के लिए। इसमें जो Syllabus रहेंगे diploma level mechanical engineer syllabus रहेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद स्टेज टू का इसका एग्ज़ाम आता है, जिसमें कि आपको फिजिकल फिटनेस टेस्ट होते हैं। वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ रन होता है रनिंग का, जिसमें सेवन मिनट्स का समय दिया जाता है।
20 पुशअप होते हैं, यानी उठक बैठ, सॉरी 20 उठक बैठक और 10 पुशअप रहते हैं, ठीक है, जिसमें आपको क्वालिफाई करते रहने करना है। इसमें तीनों करने में आपको कोई भी ब्रेक नहीं दिया जाता है, अगर ब्रेक लेते हैं तो फेल हो जाते हैं, ठीक है। इसको पास करने के बाद स्टेज थ्री आते हैं, जिसमें आपको डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन होते हैं, जिसमें कि आपको सारे डॉक्यूमेंट फिल करके देने होते हैं। उसके बाद स्टेज फोर आते हैं, उसके बाद आपकी क्लियर हो जाती है ये एग्ज़ाम, ठीक है। इसमें आपको मैं पे एवं अलाउंस के बारे में बताना चाहूँगा। यांत्रिक का, यांत्रिक का पे अलाउंस जो है, जिसमें कि बेसिक जो है उनतीस हज़ार दो सौ रुपया पे लेवल फाइव है, इन एडिशनल है पे यांत्रिक के लिए बासठ सौ रुपये का पे डियरनेस अलाउ है, अदर अदर अलाउनेस है, बेस्ट है duty and place posting as per prevailing regulation, ठीक है। यानी इसमें करने के बाद आपकी जॉब कैरियर बेहतर हो जाती है ये एवं इसकी जो है आपको पे भी बहुत अच्छी है, ठीक है। वहीं नाविक की मैं बात करना चाहूँगा तो नाविक में भी पे स्केल जो है twenty one thousand seven hundred है, जो कि पे लेवल थ्री की है, ठीक है। अब नाविक जीडी के बारे में बात करना चाहूँगा, इसकी जो पे अलाउंस है twenty one point seven twenty one thousand seven hundred pay level three की है, जिसमें कि आपको बेहतर जॉब है। और मैं बताना चाहूँगा ये जो आपको आज के डेट में इंडियन coast Guard की वैकेंसी आई है, इसे जल्द से जल्द भरें। इसके बारे में बता दे रहा हूँ कब से स्टार्ट होने वाली है, जिसमें जो है आपको एग्जामिनेशन फ़ी बता दे रहा हूँ। फॉर अदर के लिए यानी कि U R, E W S, O W, O B C के लिए दो सौ पचास रुपये है, एस सी एस टी के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। स्टार्टिंग डेट जो है अप्लाई की पाँच जनवरी 2021 से स्टार्ट हो गई है और लास्ट डेट अप्लाई की है 19 जनवरी, ठीक है। और एडमिट कार्ड जो आपको फर्स्ट एग्ज़ाम से 10 दिन पहले एडमिट कार्ड आपको निकलने लगेंगे। और फर्स्ट एग्ज़ाम जो होगी फर्स्ट स्टेज की जीडी और DB और यांत्रिक तीनों की, जिसको मिड नाइट मिड या अंतिम मार्च के अंतिम सप्ताह तक में आपको होंगे, ठीक है। एवं सेकेंड स्टेज की जो एग्ज़ाम होंगे अप्रैल या फर्स्ट मई तक में होने लगेंगे। एवं थर्ड एंड फोर्थ की जो एग्ज़ाम है नाविक एंड जीडी यांत्रिक की, जिसमें अर्लियर फर्स्ट यानी वीक के अगस्त वीक के फर्स्ट सप्ताह से ही एग्ज़ाम होंगे। उसके बाद tentative stage third and fourth dates Navik के लिए जो है अर्ली अक्टूबर, ठीक है, अक्टूबर के पहले मंथ ही, पहले सप्ताह ही हो जाएंगे। डेट ऑफ एग्ज़ाम रिजल्ट जो होंगे आपको एग्ज़ाम होने के 20 दिन बाद एग्ज़ाम रिजल्ट निकल जाएंगे। ट्रेनिंग की जो है नाविक जीडी यांत्रिक की, ठीक है, इसमें अगस्त 2021 और जो है ट्रेनिंग जो होगी नाविक जीडी की अक्टूबर 2021। एज लिमिट 80, मैक्सिमम 22।
ठीक है, जिसकी जो है डेट ऑफ बर्थ एक आठ उन्नीस सौ निन्यानवे टू इकतीस सात दो हज़ार तीन के बीच होनी चाहिए GD और यांत्रिक के लिए। और DB के लिए कैंडिडेट को एक अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से तीस नौ दो हज़ार तीन तक के बीच होनी चाहिए। हाइट एक सौ सत्तावन सी एम, चेन चेस्ट जो है आपको फुलाने के बाद पाँच सी एम बढ़नी चाहिए। वेट हाइट के हिसाब से होनी चाहिए। हियरिंग यानी सुनने की कान की नॉर्मल, विजुअल जो आँख की है सिक्स बाय थर्टी सिक्स होनी चाहिए। ठीक है, जिसमें जो है नाविक के लिए टोटल 260 पोस्ट की वैकेंसी आई है, ten plus two math and physics. Navik domestic branch के लिए टेंथ क्लास की क्वालिफिकेशन 50 वैकेंसी। यांत्रिक में मैकेनिकल टेंथ पास के लिए 31, यांत्रिक में इलेक्ट्रिकल के लिए 7 एवं इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 10 पोस्ट आई है। ठीक है, इसका मैं आपको notification की जानकारी एवं Form फिल करने के लिए मैं आपको लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, जो कि इस वेबसाइट की भी मैं लिंक दे दूंगा जिसके माध्यम से आप जानकारी को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये ज़रूर बताएंगे कि ये वीडियो कैसी लगी। ठीक है, एवं हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।